हेलो फ्रेंड्स, आज एक मई है। आपको साठ साल पहले की कहानी सुनाता हूँ। गौर से सुनिए, सुनकर आपको बड़ा आनंद मिलेगा।
कहानी गुजरात और महाराष्ट्र से जुड़ी हुई है। गुजरात और महाराष्ट्र 60 साल पहले बॉम्बे के अधीन थे। जानिए बॉम्बे से कैसे अलग हुए गुजरात और महाराष्ट्र।
बॉम्बे से महाराष्ट्र और गुजरात बनने तक के सफ़र में वहाँ के लोगों को कई परेशानियों का सामना करना पड़ा। बात 1960 से पहले की है। उस समय दोनों राज्य बॉम्बे का बॉम्बे का हिस्सा हुआ करते थे। बॉम्बे में मराठी और गुजराती दोनों भाषाएँ बोली जाती थी। धीरे धीरे दोनों भाषाओं के लोगों के बीच अलग राज्य की मांग उठने लगी। भाषा के आधार पर यह लोग अपने लिए अलग राज्य की मांग कर रहे थे। पुनर्गठन अधिनियम 1956 के तहत कई राज्यों का गठन किया गया। इस अधिनियम के तहत कन्नड़ भाषी लोगों के लिए कर्नाटक राज्य, जबकि तेलुगु बोलने वालों को आंध्र प्रदेश, मलयालम भाषियों को केरल और तमिल बोलने वालों के लिए तमिलनाडु राज्य बनाया गया। इसके चलते मराठियों और गुजरातियों के अलग राज्य की मांग तेज हुई। कई आंदोलन हुए, इसमें कई आंदोलनकारी भी शहीद हो गए। आखिरकार एक मई 1960 को भारत के तत्कालीन वड़ा प्रधान जवाहरलाल नेहरू ने बॉम्बे प्रदेश को दो राज्य में
बांट दिया, गुजरात और महाराष्ट्र। लेकिन मामला यहीं शांत नहीं हुआ। दोनों राज्य में बॉम्बे को लेकर लड़ाई शुरू हो गई। मराठियों का कहना था कि बॉम्बे उन्हें मिलना चाहिए, क्योंकि वहाँ पर ज़्यादातर लोग मराठी बोलते हैं, जबकि गुजरातियों का कहना था कि वे प्रदेश की तरक्की में उनका योगदान ज़्यादा है। आखिरकार बॉम्बे को महाराष्ट्र की राजधानी घोषित किया गया।
पे सुहागा। एक मई को संपूर्ण विश्व में अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस मनाया जाता है और इसी दिन देश के दो बड़े राज्य यानी गुजरात एवं महाराष्ट्र का स्थापना दिवस भी मनाया जाता है। महाराष्ट्र में महाराष्ट्र दिवस और गुजरात में गुजरात दिवस मनाया जाता है। इस दिन राज्य सरकार द्वारा विशेष सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन किया जाता है। स्कूल, कॉलेजों में भी कई तरह के
रंगारंग कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। लेकिन इस साल कोरोना वायरस की वजह से दोनों राज्य यानी गुजरात और महाराष्ट्र इस दिन को पूरी सादगी के साथ याद करेगा। हमारे भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात एवं महाराष्ट्र के लोगों को शुभकामनाएँ दी। प्रधानमंत्री ने आगे कहा कि गुजरात के लोग अपनी सादगी और उद्यमशीलता के लिए जाने जाते हैं। आइए हम गुजरात के कुछ रोचक तथ्य के बारे में जानकारी देते हैं। गुजरात की स्थापना में सबसे बड़ा योगदान महागुजरात आंदोलन का है, जिसकी शुरुआत 8 अगस्त 1956 मुंबई से हुई थी, जिसमें सबसे ज़्यादा योगदान मोरारजी देसाई और इंदुलाल याग्निक का था। मई 1960 को गुजरात को अलग राज्य घोषित किया तो उसका शुभ आरंभ अहमदाबाद के साबरमती आश्रम से पूज्य श्री रविशंकर महाराज के हाथों से हुआ था। तब गुजरात राज्य में सत्रह तहसील थे और उसकी राजधानी अहमदाबाद थी। बाद में सन उन्नीस में गांधीनगर को गुजरात की नई राजधानी घोषित की। गुजरात के पहले मुख्यमंत्री श्री जीवराज मेहता और गवर्नर मेहदी नवाज़ जंग को बनाया गया। गुजरात की और भी विशेषता है। गुजरात पश्चिम भारत में स्थित एक राज्य है। इसकी उत्तर पश्चिम सीमा जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा भी है, पाकिस्तान से लगी है।
राजस्थान और मध्य प्रदेश इसके क्रमशः उत्तर एवं उत्तर पूर्वीय में स्थित राज्य है, जबकि महाराष्ट्र इसके दक्षिण में है। अरब सागर इसकी पश्चिमी दक्षिणी सीमा बनाता है। इसकी दक्षिणी सीमा पर दादर एवं नगर हवेली है। इस राज्य की राजधानी गांधीनगर है।
गांधीनगर राज्य के प्रमुख व्यावसायिक केंद्र अहमदाबाद के समीप स्थित है। गुजरात का कुल क्षेत्रफल एक लाख छियानबे हजार सतहत्तर है, किलोमीटर है। गुजरात भारत का एक राज्य है। कच्छ, सौराष्ट्र, काठियावाड़, हालार, पांचाल, गोहिलवाड़ा, झालावाड़ा और गुजरात उसके प्रादेशिक सांस्कृतिक अंग है।
इनकी लोक संस्कृति और साहित्य का अनुबंधन राजस्थान, सिंध और पंजाब, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के साथ है। विशाल सागर तट वाले इस राज्य में इतिहास युग के प्रारंभ होने से पूर्व ही अनेक विदेशी जातियां थल और समुद्र मार्ग से आकर स्थायी रूप से बसी हुई है। इसके उपरांत गुजरात में 28 आदिवासी जातियां हैं। जन समाज के ऐसे वैविध्य के कारण इस प्रदेश को भांति-भांति के लोग संस्कृतियों का लाभ मिला है। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें और ऐसी रोचक तथ्य जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। धन्यवाद।